वर्ग समिकरण के मुलों की प्रकृती Nature of Roots of Quadratic Equation उपर के उधारणों में हमने विभिन वर्ग समिकरण के विभेदक सूत्र D बराबर B की घाद दो रिन चारेसी की साहता से प्राप्त किये उधारणों में D के मान क्रमशा 0 रिन पंद्रा आठ प्राप्त हुए D के ये मान 0 रिनात्मक एवं धनात्मक संक्या के रूप में प्राप्त हुए है इसका अर्थ है कि विभेदक 0 रिनात्मक या धनात्मक हो सकते है क्या ऐसा होने से वर्ग समिकरण के मूलों के बारे में कोई खाज जानकरी मिलती है आईए इसका पता लगाते है चोकि AX की घाद दो धन BX धन C बराबर 0 जहां A B C वास्तुईक संख्या है और A 0 के बराबर नहीं है कि मूल ग्याद करने के लिए सूत्र है X बराबर रिण B धन रिण वर्ग मूल B की घाद दो रिण 4 A C बटा दो ए जहां यहां यहां B की घाद दो रिण 4 A C बराबर D है अर्थात X बराबर रिण B धन रिण वर्ग मूल D बटा दो ए D बराबर B की घाद दो रिण 4 A C मूलो की प्रकृती में विभेद अंतर करता है इसलिए इसे विभेदक या विविक्तर कहा जाता है अब तीन इस्थितियों की चर्चा करते हैं इस्थिती एक हम तीन विभेदक D बराबर 0 है तब तब हमारे पास X बराबर हम D के स्थान पर 0 रखेंगे तो रिण B धन रिण वर्ग मूल 0 बटा दो ए धन चिन लेने पर X बराबर रिण B धन 0 बटा दो ए या रिण B बटा दो ए यहां X के दोनों मान अर्थात मूल वास्त्वीक संख्याएं है और समान भी है निशकर्ष यदि D बराबर 0 हो तब वर्ग समीकरण के दोनों मूल वास्त्वीक वा समान होते हैं आगे इस्थिति दो को आगे देखते हैं इस्थिति दो इस्थिति दो यदि D बराबर कोई धनात्मक संख्या हो तब माना D बराबर उन्चास तब X बराबर रिण B धन रिण वर्ग मूल उन्चास बटा दोए और इसी को जब हम आगे हाल करेंगे तो रिण भी धन रिण वर्ग मूल उन्चास जो है वह साथ हो जाएंगा बटा दोए वर्ग मूल उन्चास बराबर साथ अब कहीं हम धन चिन धन चिन लेने पर X बराबर रिण B धन साथ बटा दोए उसी तरह से रिण चिन लेने पर X बराबर रिण B रिण साथ बटा दोए यहां X के दोनों मान अर्थात मूल वास्त्विक संख्याएं हैं और असमान हैं निश्कर्ष यदि D का मान शूने से बड़ा है अर्था धनात्माग है तब वर्ग समी करण के दोनों मुल वास्त्विक व असमान होते हैं इस्थिती तीन यदि D कोई रिणात्माग संख्या हो तब जैसे D बराबर रिण इक्या से तब हम सूत्र में X बराबर रिण B धन रिण वर्गमूल रिण इक्यासी बटा दोए लेंगे और रिणात्मक संख्याओं का वर्गमूल अधिकल्पित या कालपनिक होता है तो धन चिन धन चिन लेने पर X बराबर रिण B धन रिण वर्गमूल रिण इक्यासी बटा दोए और रिण चिन लेने पर X बराबर रिण B रिण वर्गमूल रिण इक्यासी बटा दोए यहां X के दोनों मान अर्थात मूल असमान हैं लेकिन रिणात्मक संख्याओं के वर्गमूल होने के कारण कालपनिक है निश्कर्श यदि D छोटा है शोन से अर्थात रिणात्मक हो तब वर्ग कालपनिक एवं असमान होते हैं